Arunachal Pradesh में भारत और चीन के सैनिकों के बीच फिर से झड़प हुई है और घटना में दोनों देशों के सैनिक घायल हुए हैं। भारत के रक्षा मंत्रालय के अनुसार घटना Tawang Sector के यंगस्टे में 9 दिसंबर 2022 की है। रिपोर्ट के अनुसार तवांग में चीन की पीपुल्स Liberation Army एलएसी तक पहुंचना चाह रही थी, लेकिन वहां तैनात भारतीय सैनिकों ने इसका विरोध किया। इस दौरान दोनों सेनाओं के बीच झड़प भी हुई। इस झड़प में दोनों देशों की सेनाओं के कुछ जवान जख्मी हुए हैं। हालांकि भारत के जवानों ने एलएसी तक पहुंचने की कोशिश कर रहे चीनी सेना को पीछे धकेल दिया। रिपोर्ट के अनुसार 300 से ज्यादा चीनी सैनिकों ने लगभग 17,000 फीट की ऊंचाई पर एक चोटी की ओर बढ़ने की कोशिश की थी। भारतीय सैनिकों ने चीनी सैनिकों के इस इरादे को नाकाम कर दिया। सूत्रों के अनुसार इस झड़प में भारत से ज्यादा चीन के जवान जख्मी हुए हैं। सेना के बयान के मुताबिक दोनों देशों के सैनिकों को मामूली चोटें आई हैं और दोनों देशों के सैनिक तुरंत उस क्षेत्र से हट गए। सूत्रों के अनुसार इस झड़प में भारत के कम से कम छह जवान घायल हुए हैं। इन जवानों को इलाज के लिए गुवाहाटी लाया गया है। उधर घटना के बाद इंडियन Army के कमांडर और चीनी कमांडर ने निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार फ्लैग मीटिंग की ताकि इलाके में शांति बहाल की जा सके।
एयरफोर्स हमारी पूरी तरीके से गियर भी गियर्ड है और हैवी वेपन भी हमने डिप्लॉय कर रखे हैं या हम बहुत कम समय में वहाँ पे पहुँचा सकते हैं। हमने ये देखा इससे पहले गालवन के अंदर जिस तरीके से Army डिप्लॉयमेंट इतनी कम समय में इतनी बड़ी पहाड़ी एरियो में पहुँचाया गया, ये वो बड़ा सराहनीय है। तो भारत पूरी तरीके से तैयार है। अब ये अभी पूरी खबर आई नहीं है, ये देखना है कि कितने लोग इंजर्ड हुए, ये किस लेवल का ये का ये की ये झड़प थी और चाइनीज़ कितने इसमें इंजर्ड हुए या मरे। ये हम समझते हैं हम लोग को इंतज़ार करना चाहिए जब तक कि फॉरेन मिनिस्ट्री इस बारे में या डिफेंस मिनिस्ट्री का कोई स्टेटमेंट नहीं आता है।
इस घटना का जो एनालिसिस है वो बड़ा सिंपल है। पहले भी हो चुकी है, ये 1960 से, लेट 60 से हो रही है। मैंने जनरल सगत सिंह राठौर का मैं एग्जांपल देता हूँ, वही यही धक्का मुक्की उस समय भी होती थी और उस, उस धक्का मुक्की में जनरल सगत सिंह राठौर ने यह भी कह दिया था ये कंपनी बाग में क्या लड़का लड़की का खेल चल रहा है, और उसने अपने हमारे उन्होंने चाइनीज ने पचास सोल्जर्स मार दिए थे उसको। उसके बाद क्योंकि हम धक्का मुक्की में वो घायल हुए तो उन्होंने फायरिंग खोल दी हमारे पर। जब फायरिंग खोल दी, जनरल सगत सिंह राठौर ने आर्टिलरी खोल दी, गवर्नमेंट के ऑर्डर्स के बावजूद उसने आर्टिलरी खोल दी और 500 चाइनीज, चार सौ अस्सी उनासी चाइनीज मार दिए। और फिर जनरल सुंदर सिंह जी ने भी यही किया था, समुद्रंग चौंग में वैली में एक पूरी ब्रिगेड इंडक्ट करी थी बाई एयर और चाइनीज को दबा दिया था। ये काम एग्रेशन से होता है, पर चाइनीज को अगर ये पता चलने लग जाए कि भारत एग्रेशन नहीं दिखाएगा, बातचीत और वार्तालाप में ही बैठा रहेगा, तो वो ये खेल करते रहेंगे।